राहुल गांधी के भाषण की ये क्लिप पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर वायरल है।
చేస్తున్నాను.
देश का एक्सरे कर देंगे, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा. माइनॉरिटीज को पता लग जाएगा कि इस देश में उनकी भागीदारी कितनी है. इसके बाद हम फाइनेंशियल और इंस्टीट्यूशनल सर्वे करेंगे.
అదేవిధంగా ఆర్థిక పరమైన వ్యవస్థాపమైన సర్వే కూడా చేయించబోతున్నాము.
यह पता लगाएंगे हिंदू किसके हाथों में है, कौन से वर्ग के हाथ में है. और इस ऐतिहासिक कदम के बाद हम क्रांतिकारी काम शुरू करेंगे. जो आपका हक बनता है वो हम आपके लिए आपको देने का काम करेंगे.
ये वीडियो शेयर करते हुए भाजपा समर्थक और right wing influencers Rahul Gandhi पर मुस्लिम तुष्टिकरण का आरोप लगा रहे हैं। भाजपा सांसद गिरिराज सिंह ने ये वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा कि राहुल गांधी खुलेआम हिंदुओं के अधिकार और संपत्ति छीनने की बात कर रहे हैं। अक्सर गलत सूचनाएं शेयर करते हुए पाए गए यूजर अरुण पुदुर ने भी ये वीडियो ट्वीट किया, जिसे right wing troll Ajit Bharti ने को ट्वीट किया है। इस वीडियो को वायरल होता देख Alt News ने मामले में तहकीकात की। यूट्यूब पर सर्च करते हुए हमें मालूम हुआ कि ये कथित वीडियो राहुल गांधी द्वारा हैदराबाद में मैनिफेस्टो लॉन्च की रैली का है। 6 अप्रैल 2024 को ये वीडियो उनके चैनल से अपलोड किया गया था।
చేస్తున్నాను.
देश का एक्सरे कर देंगे, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा.
భారతదేశం ఒక ఎక్స్రే తీసి ఏది నిజమో అది బయటపడాలని మేము కోరుకుంటున్నాము.
पिछड़े वर्ग को, दलितों को, आदिवासियों को, गरीब जनरल कास्ट के लोगों को, माइनॉरिटीज को पता लग जाएगा कि इस देश में उनकी भागीदारी कितनी है.
బీసీలకి, ఎస్సీలకి, ఎస్టీలకి, మైనారిటీలకి దేశంలో వాళ్ళ భాగస్వామ్యం ఎంత ఉందని చెప్పి దాంతో స్పష్టంగా అవపడుతుంది చెప్పి నేను మనం చేస్తున్నాను.
इसके बाद हम फाइनेंशियल और इंस्टीट्यूशनल सर्वे करेंगे.
అదేవిధంగా ఆర్థిక పరమైన వ్యవస్థాపమైన సర్వే కూడా చేయించబోతున్నాము.
यह पता लगाएंगे हिंदू किसके हाथों में है, कौन से वर्ग के हाथ में है.
ఈ విధంగా భారతదేశం యొక్క ధనము ఏ వర్గం దగ్గర ఉంది, ఎక్కడుందో మేము తెలుసుకుంటాము.
और इस ऐतिहासिक कदम के बाद हम क्रांतिकारी काम शुरू करेंगे.
ఈ చారిత్రాత్మక అడుగు వేసిన తర్వాత కొన్ని విప్లవాత్మక మార్పులు తీసుకురాబోతున్నాము.
जो आपका हक बनता है वो हम आपके लिए आपको देने का काम करेंगे.
మీ హక్కు అయితే ఏదుందో మీ హక్కు ప్రకారం మీకు ఇవ్వబోతున్నాని చెప్పి నేను మనవి చేస్తున్నాను.
यानी राहुल गांधी सिर्फ अल्पसंख्यक समुदाय की बात नहीं कर रहे थे, बल्कि पिछड़े वर्ग, दलित, आदिवासी और गरीब सामान्य जाति के लोगों की बात कर रहे थे। लेकिन उनके बयान को एडिट करके चलाया गया ताकि ऐसा लगे कि वो सिर्फ अल्पसंख्यक समुदाय की ही बात कर रहे हैं।